हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सबी उमीद करती हूँ आप सबी बहुत अच्छे होंगे आज के इस वीडियो में आपका एक बार फिर से सभी का बहुत-बहुत स्वागत है कमर दर्द के शिकायत गरवावस्ता में कब होती है कियों होती है, कब चालु होती है, क्या करें कि इसमें रहत मिल जाए कियोंकि कमर दर्द हर महिला को होता है pregnancy के दोरान तो अगर आप pregnant हैं आपको कमर दर्द अभी चालु नहीं हुआ है तो आप इस वीडियो को देख के समझ जाए कि कमर दर्ध चालू तो होगा लेकिन उसके हैंडल कैसे करना है उसको हैंडल करने का तरीका क्या होता है साथी साथ प्रेगनेंसी के दौरान कमर दर्ध की शिकायत बहुत बढ़ना चालू क्यों हो जाती है कौन से यसी गलती होती है जो कमर दर्ध में बहुत जादा बढ़ोतरी करती है जो प्रेगनेंट महिला को बिलकुल नहीं करना चाहिए आज के इस वीडियो में हम सारी बाते जानने वाले हैं सबसे पहले जानती है कि कमर दर्ध होने का कारण क्या होता है देखे फ्रेंड्स जब आपकी प्रेगनेंसी रुखती है आपका गर्वावस्ता बहुत तेजी से बढ़ता है आपका जो गर्व है वो बहुत तेजी से बढ़ने लगता है आपकी यूट्रस का साइज बिगर होने लगता है और यहां के लीगामेंट फ्लैक्जिविल होने समय लगती है बढ़ता हुआ तो पीछ के बोन पे जो रिडिर की अटी अद्टे से आपको कमर-दर्ध लगता है दूसरी बात बहुत सारे ligament flexible होते हैं आपका pelvic muscles जो होता है उसमें बदलाव होते रहते हैं तो ये सरीर के लिए काफे ज़दा complicated होता है तुरंत से इसको समभालना और ये आपको दिक्कत गर्भावस्था में कमर दर्द की second trimester में ज़्यादा होती है जब बच्चे का size भी बढ़ जाता है क् अगर आप pregnant है तो आपके दीर की हड़ी बिलकुल सीधी होनी चाहिए ताकि आपके कमर दर्द के शिकायत बहुत ज़्यादा बढ़े नहीं और हो भी रही है तो इसमें आराम मिलता है इसके अलावा सोने के posture की वजह से भी कमर दर्द होने लगता है यानि अगर महिला गलत तरीके से सोती है अगर पीठ के बल सो रही है तो उसको जादा प्रॉब्लम होगी जादा पीठ में दर्द चालू होगा क्योंकि आपका पूरा पेट का भार आपके पीठ प्यारा है तीसरी बात कि अगर आप झूख कर काम करती हैं अगर सीधे आप जुख जाती हैं जैसे प्रेग्नेंसी नहीं थी तब आप करती थी तो यह गलती करना बंद कर दीजे क्योंकि इस समय आपका संतुलन खराब हो सकता आप गिर भी सकती है क्योंकि पेट बरा हो जाता है आपको कुछ दिखाई नहीं देता है दूसरी बात आप जूखती है तो आपके बैक सपोर्ट के के लिए इस टैवल रखने के लिए फिर से आपके रीर की हड़ी को बहुत ज्यादा परिशानी होती है जिस वाज़े से बहुत ज्यादा पेइन के शिकायत जो है वह बढ़ जाती है बुस्तों तो प्रेग्नेंसी के दो रहान तो बहुत सारे बदलाव होते हैं इसी की वज अच्छे से मेंटेन रखना है आपको करीब 2-3 लिटर पानी पीना ही है प्रती दिन तो आप एक रुटीन बनाईए ताकि हाफ एन आवर्स में 20 मिनट्स पे आपको एक अलार्म बज़े और बताए कि हाँ एक गलास पानी अभी पी लेना है दूसरी बात कभी भी आपको सोने के पोजिशन को जरूर बदल लेना है करवट लेकर के सोना है बहुत ज़्यादा कोसिस करनी है कि करवट लेकर कहीं दाएं हो या बाएं हो सोने की कोसिस करें आप पीट के बल बिल्कुल भी सोना बंद कर दीजे इसके अलावा जब आप बैठे रहते हैं तो तकिये का लेना बहुत जरूरी है आपके बैक पे, क्योंकि ऐसा करने से उसको आराम मिलेगा, नमी मिलेगी और साथ ही साथ आपको दर्द में आराम राहत मिलेगा, आप चाहें तो heat bag, cold bag का भी परियोग कर सकती है, थोड़ी बहुत सिकाई कर सकती है, अपने ही हातों से आप मालिस कर सक बहुत ज़्यादा मालिस नहीं कराना है क्योंकि फ्रेंस यह हामोनल चेंज की वज़े से भी होता है रिलैक्सिंग हामोन बढ़ने की वज़े से भी कई बार हमें जॉइंट में पेन स्टार्ट हो जाता है तो इसलिए अगर धर्द सहनी है तो आप इसको ठीक तरीके से हैंडल कर सकती है अपनी lifestyle में चेंज करके अगर अहसानी यह है अब किसी भी प्रकार की कोई भी घरे लूपाय से ठीक नहीं हो रहा है तो तुरंत डॉक्टर के पाद जाना चाहिए क्योंकि डॉक्टर उस समय पर्टिकुलर क्या प्रॉब्लम है वो उसकी डाइग्नोस करेंगे उस क्योंकि यह सारी चीजें आपके हामोन्स को रिलाक्स करती हैं साथे साथ आपके लिगामेंट्स जॉइंट्स को फ्लैक्जिवल रखती है तो दोस्तों उमीद करती हो यह वीडियो आपके लिए बीहत हैल्फुल होगी अगर मन में कोई शंका है शवाल है या इस वीडियो स देली मेरे चानल पर आते हैं जो आपके लिए बेहत लाबकारी हो सकते हैं तो चलिए अपना पूरा ध्यान रखिए नेक्स टाइम फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही अच्छी टॉपिक के साथ टिक किया दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आप कर दिर्शे शुक्रिया थैंक्स पर वोचेंग